आज मैं पके हुए टमाटर की बहुत ही अच्छी चटनी बना रही हूँ, जिसे हम 10 दिन, 20 दिन या फिर एक महीने के लिए भी स्टोर करके रख सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं शशि आप सभी का स्वागत करती हूँ यूट्यूब चैनल पर। चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे अच्छे से पके हुए टमाटर ले रखे हैं, जिनका कलर भी काफ़ी अच्छा है। इसे हम मोटे-मोटे टुकड़ों में इस तरीके से कट कर लेंगे। गैस पे हम कढ़ाई चढ़ा देंगे, इसमें ये कटे हुए सारे टमाटर डाल देंगे। ढक्कन लगा के इसे हम थोड़ी देर स्टीम होने देंगे, जब तक हमारे जो टमाटर है वो थोड़ा सॉफ्ट नहीं हो जाते। टमाटर यहाँ पे अच्छे से सॉफ्ट होने लग गए हैं, काफ़ी सारा पानी इसका रिलीज़ हो गया है। आप चाहे तो ये पानी पूरा सुखा सकते हैं, नहीं भी सुखाएंगे तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन टमाटर हमारे अच्छे से सॉफ्ट होने चाहिए, गल जाने चाहिए। तो इसे हम थोड़ा ठंडा होने देंगे, तब तक हम यहाँ पे लहसुन है इसे कट कर लेंगे, बारीक बारीक कट करेंगे। और साथ में ये प्याज है इसे भी हम ऐसे ही कट करेंगे, बिल्कुल बारीक बारीक सा। ये साउथ इंडियन चटनी है, ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनती है, जितनी बासी होगी उतनी ज़्यादा इसमें स्वाद आता है। तो टमाटर हमारे अच्छे से ठंडे हो गए हैं, इसमें मैंने सूखी वाली लाल मिर्च भी डाली थी। तो यहाँ पे हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। इसमें हम डाल देंगे यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक और रेड चिली पाउडर डालेंगे। तीखा जैसे भी आप डालना चाहते हैं उस हिसाब से इसमें ऐड कर सकते हैं। तो इससे चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे चने दाल ले रखी है, करी पत्ता है, राई है, उड़द दाल है, लहसुन है। अब हम यहाँ पे तेल हम अच्छे से गरम करेंगे। इसमें हमें रिफाइंड ऑयल डालना है, करी पत्ता डाल देंगे, राई डालेंगे और ये उड़द दाल डाल देंगे। तो उड़द दाल को हम थोड़ा सा भून लेंगे जिससे इसका कच्चापन हट। अब हम इसमें जो हमने चॉप किया हुआ प्याज रखा था उसे हम यहाँ पे ऐड करेंगे और इसे हम थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक भून लेंगे। तो इसका जो कलर है वो हल्का सा चेंज हो गया है। अब मैं यहाँ पे टमाटर है उसे ऐड कर रही हूँ और टमाटर को हम अच्छे से कुक होने देंगे पाँच मिनट तक। अब इसमें जो मैंने चना दाल ली थी उसे हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे। आप चाहे तो इसे स्किप कर सकते हैं या फिर इसकी जगह पीनट भी डाल सकते हैं। चटनी मैंने अच्छे से यहाँ पे कुक कर ली है। अब इसके ऊपर हम तड़का डाल देंगे, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप डालना चाहे तो डाल सकते हैं। तो इसमें मैंने राई और करी पत्ता, सूखी वाली लाल मिर्च डाली है। तो तड़के को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और ठंडा होके इसे हम एक बॉटल में पैक करके रख सकते हैं। इसका एंजॉय आप पूरे महीने में ले सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा ये टेस्टी बनती है चटनी, आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। I hope आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक करना, दोस्तों और फैमिली के साथ शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज़।